आप लोग को तीज कतियो हर बहुत बहुत मुबारक हो आज आप लोग क्या करने वाले हो बच्चो येस आज आप लोग खेवर खाओगे, गुंजिय करोगे, खूब मस्ती करोगे बट सबसे पहले आप पॉंडिंग में पढ़ाई करोगे आज आप सब लोग आज अपनी ममा पापा की साथ बैठना, मस्ती करना आज तीज का तो हार है, ममा की हेल्प कराना उनके साथ किचन में येस एड खूब खाना, खूब खेलना और जूला भी जूलना, मैं भी जूलूँगी पर इन सबसे पहले हम क्या करेंगे? इन सबसे पहले हम हिंदी की क्लास में हिंदी का वर्क करेंगे बच्चों कर मैंने आपको क्लास में पीभू और दंतपरी पार्ट छे का रिटन वर्क कराया था सबसे पहले हमने क्या किया था सबसे पहले हमने विशे सुची बनाई थी और विशे शुची के बाद में आपको ग्रीहकारे दीया हूं तौफी और चोकलेट का चित्र बनाकर चार ऐसी चीजों के नाम लिखने आपको जो आपके दातों को आपके तीत को मजबूत करते हैं I hope आप सब लोगों ने वो वर्क कम्प्लीट कर लिया होगा और जिन बच्चों ने नहीं किया है वो जल्दी से कर ले हैं आज ही कम्प्लीट और उसके बाद हमने किये थे डिफिकल वर्ड कठीन शब्द और नेक्स वर्क था हमारा शब्द आज की क्लास में हम बच्चों पीहू और दन्परी पार्ट के प्रशन उत्तर करेंगे और उसके बाद हम नेक्स वर्क करेंगे यह पर हम डालेंगे अक्षा कार्य है उतकी बच्चों पाड़ छेव पीहू और दल्बरी पीहू और दल्बरी जैसा कि आप सब लोग जानते हैं इस कहानी में इस स्वीट लिटिल गल है पीहू और दल्बरी बेशनर का wild बेशनम पीओ कर्या पर सब्सक्राव में पीओ कर देख Boris देखर के तो पट कीडा इस वीडरी पीओ नहीं से कियू किया था दादी ने उनको समझाया एक कहानी के थूँ अब उन्होंने बताया कि दंतपरी जो है वो केड़े लगे दाथों जिसके दाथों में केड़ा लगा होता है उसको श्राब दे देती हैं जिसकी बदर से सारे दाथ खराब हो दाते हैं और वो सारे दाथ निकलवाने पड़ते है इसमें मैंने आपको कुछ कोशन्स थे लिखित कोशन्स यह मैंने आपको छुडवाए थे मैंने कहा था कि यह कोशन्स हम नोट बुक में करेगे तो हमारा पहला कोशन्स था रात को पीवू ने दादी से क्या पूछा क्या पूछा था पीवू ने दादी से रात को जब पीवू दादी के पास सोने गई थी तो उन्होंने दादी से क्या पूछा पीवू ने दादी से पूछा दादी दादी आपके दाद कहा गए आपके दातों में क्या हुआ क्या पूछा था उसने दादी दादी आपके द कहां गए यही पूछाता ना ओके नेक्स कोशन है हमारा दातों में कीड़ा लगने से क्या होता है क्या होता है जब दातों में कीड़ा लग जाता है तो हमारे सारे दात खराब हो जाते हैं क्या हो जाते हैं और हमें वो दात डाक्टर की पास जाके निकलवाने पड़ते हैं व क्या होगा हम जट पटाएंगे तरपेंगे येस तो हमें अगर हम टॉफी खा रहे हैं चोकलेट खा रहे हैं कोई भी फूड आइटम खा रहे हैं तो हमें एक दिन में टू बार ब्रश जरूर करना चाहिए एक मॉर्णिंग में और एक रात को सोने से पहले इस नुकलेट के जु कुशन में और तो पहते कर तक दीघैंगे ईसा कनी को चेक था है क्सक्राई के ज़्यक्ति है और शाओ तोफी ये फ्युक्ते कि स्टैंग समोगितेते लगोए जब सब्सक्रों कीड़े में लगा में अयही कि नहीं लगा एक भ्लराइक संसे फहा है ऊद्र लगैर के लगती तंस हमारे दातों सल्सक्राइ करेंगेर हे तेलब फॉलोह कि जाया जा आश करीडिया वde तेल म्यं प्रौनि करनें की वजया किके था तो कि पार सम्रसो Now, I will write down the quotient answer. क्या है हमारा आज़का टॉपिक? प्रेश उत्तर क्या है प्रेश नमबर बन? पर्स प्रेश्ट क्या है हमारा? राद को पी मुमे दादी से क्या पूचा? राद को पीबु ने दादी से क्या पूचा? क्या पूचा था? क्या पूचा था बच्चो? आप सब लोगों को पता है ने क्या पूचा था? तो हम अब बुप्सकान सा लिखेंगे पीबु ने दादी से पूचा की दादी आपके दाद क्या पूचा थादी से क्या पूचा? पीबु ने दादी से पूचा की दादी आपके दाद कहा गए? ओकी? नाम नेक्स कोशन दादों में कीरा लगने से क्या होता है? क्या होता है बच्चों अगर हमारी दादों में कीरा लगने से क्या होता है? तो बच्चों इसका अंसर होगा दादों में कीरा लगने से दाद खराब हो जाते हैं दादों में कीरा लगने से दाद खराब हो जाते हैं ओके स्टुडेंट दादों में कीरा लगने से क्या होता है? दादों में कीरा लगने से दाद खराब हो जाते हैं थर्ड कोशन, कोशन नमबर थर्ड क्या है हमारा थर्ड कोशन? पीवु के दाथ क्यों खराब हो गए थे? Third question is पीवु के दाथ क्यों खराब हो गए थे? क्यों खराब हो गए थे बच्चों पीवु के दाथ? क्योंकि पीवु ब्रश नहीं करती थी तो हम क्या लिखेंगे पीवु के दान ब्रश नहीं करने के कारण खराब हो गए थे क्या अंसर है हमारा पीवु के दान ब्रश नहीं करने के कारण खराब हो गए थे पीवु के दान ब्रश नहीं करने के कारण खराब हो गए थे यह मैंने यह तीन ही कोशन है जो आपको अपने कॉपे में राइट डाउन करने हैं ओके नाव स्टूडिन्स अगेंट आम रिपीटिंग कोशन नमबर वन रात को पीवु ने दादी से क्या पूछा इसका अंसर है पीवु ने दादी से पूछा की दादी आपके दात कहा गए कोशन नमबर टू दातों में कीडा लगने से क्या होता है दातों में कीडा लगने से दात खराब हो जाते हैं कोशन नमबर त्री पीवु के दात क्यों खराब हो गए थे क्यों खराब हो गए थे पीवु के दात पीवु के दात ब्रश नहीं करने के कारण खराब हो गए थे ओके बच्चो now you all write down in your notebook ओके students अभी हमने क्या किया अभी हमने question answer किये और अब हम क्या करेंगे अब हम अपनी class का next work करेंगे next work क्या है हमारा हमें क्या करना है next work आपने अपनी विशे सुची में देखा है न next क्या है next है हमारा मिलते जुलते शब्द लिखिए मिलते जुलते शब्द लिखिए का क्या मीनिंग है कि हमें कुछ ऐसे शब्द लिखने है जिससे जो दूसरा शब्द हम में लिखे वो मेल खाता हो जैसे मैंने बोला बेर तो मैंने अब मुझे अब इसे मिलता जुलता शब्द बोलना है दूसरा बेर, बेर का मिलता जुलता शब्द क्या होगा शेर, मैंने क्या किया बेर में से बाह हटा दिया और उसकी जगा क्या लगा दिया शा लगा दिया तो यह क्या हुआ हमारा मिलते जुलते शब्द हुआ बेड शेर दर्ड मड और पलंग पतं तो यह जो हमारे मिलते जुलते शब्द है अब हम वही करेंगे नाओ टेक आओ नेक्स पेज अन्यू पेज फोर दिस वर आपको नया पेज निकाना है बच्छो इस काम को करने के लिए तो टेक आओ न्यू पेज फोर दिस वर नाओ विल राइड दाउन अगें देट 23rd 7th of July and 2020 and what is the day दिन के गुगवार और यह है हमारा अक्षा कार्यर अक्षे पीगू और दर्परी क्या है हमारा कोशन कोशन है हमारा मिलते जोलते मिलते जोलते जोलते जो सुनने में एक से लगते हैं मिलते जोलते का मिल्स जोलते जोलते हैं इस तुरेंस सु फस्त इस मौ्ती मौ्ती से मौ्ती का को इस मन्ता बालता शबता जया अबालों मुझे सोची मैंने लिखा मोटी अब यहां मैं लिख लिए पोटी देखें मैंने मा के जगा पा लगा दिया है मैंने मा को हटा कर पा लगा दिया है तो यह क्या हुआ मोटी मोटी का क्या हुआ पोटी नेक्स्ट आपको लिखना है यह आपका ग्रीह कार्य भी है आपका ग्रीह कार्य क्या है कि आपको नेक्स्ट जो है वो अपने आप सोच के लिखना है कि मोटी का मिलता जुलता पोती से अलग पोती तो मैं नहीं लिख गिया तो आपको यहां को न्यू वर्ड लिखना है जो मो मैंने इसका लिख दिया है गर्ड क्या लिखा है गर्ड अब नेक्स क्या करेंगे नेक्स आपको लिखना है गर्ड हकारे में देखिए मैंने दा को हटा कर यहां क्या कर दिया गर्ड क्या लगाया मैंने दा हटा के गर्ड यानि दर्ड मैंने दर्ड का क्या बना दिया गर्ड अब next आपको लिखने है third word शाम third मैंने लिखा शाम मैं शाम का लिख रही हूँ काम देखे इसमें भी मैंने यही किया है शा को हटाकर काम लिख गया है यानि कि शा की जबह मैंने क्या लिखा है का लिखा है तुशा की जगा काम होने पर क्या हो गया शाम की जगा यहा हो गया काम next आप लिखोगे and fourth word दादी दादी का मैं लिख रही हूँ शादी देखिए दा को हटाकर मैंने क्या लिखा है दा को हटाकर मैंने लगा दिया यहां पर शा क्या लगा दिया तो यह क्या हो गया हमारा दादी की जगा शादी क्या हुआ यह हमारा शादी next आप लिखेगे शाद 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 और इसमें आज हम क्या करेंगे मिलते जुलते शब्द लिखिये देखे मैंने पहला क्या लिखा है मोती मोती का मैंने मा हटा कर यहां पोती कर दिया है मा की जगा पोती करके मैंने यह वर्ड लिख दिया है हमें जो भी वर्ड लिखना है जो भी शब्द लिखना है उसका कोई न कोई meaning जरूर होना चाहिए, ऐसा नहीं है, कि आप लोग कुछ भी लिख दें, नहीं, जो भी हम शब्द लिखेंगे, उसका कोई न कोई meaning जरूर होना चाहिए, ओके सुडेंट्स, तो नेक्स वन आप लिखोगे, नव सेकेंड इस दर्द, दर्द में स्पीड़ा होती है, यह गर्द, दा को हटा कर मैंने क्या लगा दिया, गा, तो यह क्या हुआ हमारा दर्द का गर्द, नेक्स्ट आपको लिखना है, नव थर्ड वन, शाम, शाम, शाम क शाम हटा के मैंने का लगा दिया है, तो यह हमारा काम, क्या है यह हमारा काम, तो यहाँ पर आपको न्यू वर्ड लिखना है, लेकिन हर वर्ड का, मैं फिर रपीट कर जो भी आप लिखेंगे, मिलता जुलता जो भी वर्ड आप लिखेंगे, उसका मीनिंग जरूर होना चा शादी, okay? Now next, आप लिखेंगे दांत दांत का मैंने क्या बनाया? आंत क्या बनाया? आंत तो आपको new word लिखना है Okay students, this is your ग्रीहा कारिया Okay students